सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। आंगनबाड़ी बहनों, आप सबके लिए एक छोटी सी खुशखबरी लेकर के आया हूं। बहुत ही अच्छा सा एक सरकारी आदेश आया है जिसका उत्तर प्रदेश में बहुत सी आंगनबाड़ी बहनें इंतजार कर रही होंगी। ऐसे में अब उनका इंतजार खत्म हो जाएगा। आप सब भी थोड़ा अपने अपने स्तर से अपने अपने जिलों में थोड़ा मेहनत कर लेना, जिसकी वजह से आपकी एक बहुत बड़ी समस्या का समाधान इसी समय हो जाएगा, अभी जो समय चल रहा है। वरना भर्तियां हो गई तो उसके बाद फिर ये काम होना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अभी भर्तियों के पहले ही ये समायोजन के कार्य कराए जा रहे हैं। इससे संबंधित एक जानकारी हमारे पास आई है, जिसको निधि सिंह बहन है, उत्तर प्रदेश के लखनऊ से आती हैं और लखनऊ में वहां पर डीपीओ महोदय ने एक लेटर जारी किया है। अभी हम आपको वो पूरा लेटर भी दिखाएंगे जिसमें उन्होंने क्या-क्या कहा है। और इसके अलावा उन्होंने लिखा भी है कि समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी सहायिका जिन्हें अन्य जगह पर समायोजित होना है, यानी अपना ट्रांसफर करवाना है, यानी बदली करवानी है, तो किसी और जगह यानी वो कार्य कर रही हैं, यानी नौकरी कर रही हैं और निवास स्थान उनका कहीं और है, यानी रहती कहीं और है, नौकरी कहीं और बेचारी कर रही हैं, तो ऐसे में अपने निवास स्थान पर कार्य करने के लिए प्रार्थना पत्र अपनी सुपरवाइजर के माध्यम से 12 तारीख तक उपलब्ध करा दें, जिस पर नियमानुसार विचार किया जा सके। निधि सिंह बहन लखनऊ से उन्होंने एक ये संदेश भेजा है। तो फिलहाल के लिए 12 तारीख तक का जो ये समय आप देख रहे हैं ये लखनऊ में वहां पर देखने को मिल रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अन्य जिलों में आप सब भाई बहनों, आपको मैंने पहले भी कई लेटर दिखाए हैं, जिनमें अभी इस वाले लेटर को जब मैं पढ़ूंगा तो उसमें उस लेटर का भी मैं जिक्र करूंगा कि कब लेटर वो समायोजन वाला जारी हुआ था, जिसके आधार पर उत्तर प्रदेश में समस्त जिलों के लिए जो भी समायोजन होने हैं, बदलियां ट्रांसफर होनी है जिन भी कार्यकर्ता का, उसको कराने के लिए, और आंगनबाड़ी बहनों जो मिनी से मेन में होने हैं उनको भी अपग्रेड करने का भी एक लेटर हाल ही में जारी हो गया था। ये सभी कार्य जो है नियमानुसार भर्ती प्रक्रिया से पहले हो जाएं तो ज्यादा बेटर रहेगा। उसी अनुसार बाद में जहां पद जैसे खाली होंगे फिर वैसे भर्तियां निकाली जाएंगी। तो आप देख सकते हैं अखिलेंद्र दुबे जी हैं, डीपीओ हैं, यानी जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं लखनऊ के। उन्होंने 10 अप्रैल को अपने यहां पर आज ही ये लेटर निकाला है, पुराना लेटर नहीं है, आज का नया नया लेटर है उनका। और आप देख सकते हैं जो कि पत्रांक संख्या दी गई है 16, समस्त बाल विकास परियोजना अधिकारी और प्रभारी जनपद लखनऊ के। तो लखनऊ के सभी सीडीपीओ लोगों को उन्होंने ये लेटर भेजा है और कहा है कृपया सचिव महिला बाल विकास उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या जो कि 19 थी पत्र संख्या, और ये लेटर जो निकला था वो आपका 21 मार्च को निकला था। साथ ही साथ जो समन्वित बाल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती एवं सहायिका की मानदेय पर संविदा आधारित नियुक्ति चयन के संबंध में है, यानी वही नया वाला भर्ती वाला जो एक वो लेटर आया था चयन प्रक्रिया का आंगनबाड़ी भर्ती का, जिसके बारे में उन्होंने ऊपर जिक्र किया। नीचे उन्होंने क्या लिखा उसको सुनिए। उक्त के संबंध में अवगत कराना है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती अथवा सहायिका अपनी तैनाती वाले केंद्र से वर्तमान में मूल निवास वाले स्थान पर अन्यत्र समायोजन की इच्छुक हो तो ग्राम सभा या वार्ड जो भी, जैसे ग्राम सभा का मतलब गांव जो लगते हो लखनऊ के अंतर्गत, जो वार्ड यानी जो शहर पूरा लखनऊ लगता है, जो सिटी लगती है, उन क्षेत्रों में जो भी पद रिक्त होने पर आरक्षण का ध्यान रखते हुए जनपद के अंदर होने की स्थिति में नियमानुसार परीक्षण करके शासनादेश के क्रम में प्रस्ताव प्रस्तुत करें। अखिलेंद्र दुबे जी हैं, उन्होंने अपने वहां सभी सीडीपीओ लोगों को यह मामला भेजा है। तो एक बात और, जैसे बहन अगर सोचें कि अगर मान लीजिए कोई बहन अपना बदली करवाना चाहती हैं, तो अब जरूरी नहीं कि उनका हो ही जाएगा, उसके लिए जो आपका आरक्षण का भी ध्यान रखा जाएगा कि कौन से आरक्षण के पद पर कौन सी वहां पर सीट है, वैसे ही आरक्षण प्रभावित ना हो और तभी वो बदली होगी। तो प्रयास कर लीजिएगा, हो सकता है आपका हो जाए, आपके वहां खाली पड़ा हो तो समायोजन अभी हो जाएंगे, तो ज्यादा दूर बदली होगी आपका। जैसे मान लीजिए ससुराल या जो है और कहीं है जहां आप रहती हैं, मायका आपका और कहीं है, ज्यादातर यही केस देखने को मिलते हैं कि कोई मायके में जॉब कर रहा है पहले से, बाद में शादी हो गई, बाहर चले गए, इस तरह से जो है देखने को मिलती हैं। या मान लो कभी भर्तियां निकलती हैं, पात्र ना मिले तो फिर चयन किसी और का कहीं पर कर दिया जाए पास वाली ग्राम सभाओं से, ऐसे भी केस आ जाते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं। तो अब आप सब बहनें जो अलग-अलग जनपदों से आती हैं, आप सब भी अगर समायोजन करवाना चाहती हैं अपना अपने निवास क्षेत्र में, देखो सबसे बड़ी शर्त यही होती है आंगनबाड़ी भर्ती की कि आप उसी ग्राम सभा या वार्ड की निवासी होनी चाहिए जहां पर आप जो है निवासी हैं, यानी वहीं पर प्रक्रिया में आप शामिल हो और यानी वहीं पर आप अपना सेंटर चलाएं। तो कहने का मतलब यही है, जहां केंद्र वहीं की आप निवासी, या जहां की आप निवासी वहीं आपका केंद्र हो, अलग अन्यत्र कहीं नहीं हो। तो इस तरह से चीजों को ध्यान में रखना है। तो आप सब अपने अपने जिलों में क्या करें, अब ध्यान से सुनिए, अपने अपने जिलों में सुपरवाइजर से संपर्क कर लें। अगर सुपरवाइजर को इस बारे में जानकारी नहीं है तो परेशान ना हो। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं है कि आपके जिले के डीपीओ महोदय ने सीडीपीओ लोगों को निर्देशित कर दिया हो और सीडीपीओ लोगों ने फिर सुपरवाइजरों को निर्देशित कर दिया हो। ऑल इंडिया को चीजें पहले से पता हो जाती, क्योंकि जैसे ही लेटर निकलते हैं वो इधर उधर से घूम फिर के भाई बहनों की मदद से कहीं ना कहीं जिलों से आकर के ऑल इंडिया पर आ जाते हैं, जिस वजह से आप सबको जानकारी समय से सब मिल जाती है। जो कि बहुत से हमारे विभाग में जिलों में जो अधिकारी हैं उन तक वो चीजें लेट पहुंचती हैं या समय से पहुंच जाती हैं तो वो विचार नहीं करते, जिस वजह से निचले स्तर के जैसे सुपरवाइजर सीडीपीओ इनको पता भी नहीं हो पाता। तो जब ज्यादा ही ऊपर से धामकसी होती है तो फिर ये जाकर के उस पर काम करते हैं, जिस वजह से बाद में फिर वो चीजें अफरा तफरी में आप सबसे सभी कागजातों वाली जो भी होती है वो सब मांगी जाती हैं। ऐसे सिस्टम चलता है। तो इसीलिए मैं आपको समझाना चाहता हूं, अगर सुपरवाइजर को नहीं पता तो आप सीडीपीओ से संपर्क कर लें, और अगर सीडीपीओ को भी जानकारी ना हो तो एक बार डीपीओ से भी संपर्क कर लें। भर्ती प्रक्रिया से पहले आपका ये हो जाए तो अच्छी बात है। और उससे अच्छी बात, मान लो जहां आपका समायोजन करवाना है दोनों जगह, जैसे आपका गांव ये और आपका ससुराल ये, अदली बदली करनी है, अगर परस्पर समायोजन करना है तो, तो बहुत आसानी हो जाएगी। तब तो दोनों लोग तैयार हो जाओ, अपने अपने जिलों के डीपीओ को जाकर के बता दो और इस तरह से अपना एप्लीकेशन लिखो, दुनियादारी जो भी है वो अपना देख लेंगे और आपको कोई रास्ता निकाल करके बता देंगे। परस्पर समायोजन आसानी से होंगे। अभी फिलहाल वैसे भी समायोजन हो रहे हैं, बशर्ते आरक्षण प्रभावित नहीं होना चाहिए। तो अब चलते हैं आगे। आप देख सकते हैं ये एक हमारे पास मैटर एक बहन ने भेजा है, काफी बड़ी समस्या इनकी नजर आती है, राशन से जुड़ी हुई है। आइए ध्यानपूर्वक सुनते हैं। पहले तो इन्होंने देखते हैं इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा, सुधांशु भैया नमस्ते, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता दुर्गावती, ब्लॉक जयसिंहपुर, जिला सुल्तानपुर, उत्तर प्रदेश से हूं और मेरी नियुक्ति पांच सौ सर्वे पर हुई थी, यानी कि पांच सौ क्षेत्र वाले जो सर्वे के होते हैं उसी पर मिनी कार्यकर्ता की नियुक्ति होती है और आठ सौ पर आंगनबाड़ी की होती है। तो यहां पर उन्होंने कहा कि पांच सौ सर्वे क्षेत्र पर हमारी जो है नियुक्ति हुई, अतिरिक्त सर्वे क्षेत्र पूर्व सीडीपीओ अरविंद सिंह वगैरह वो दी थी। क्या सर्वे क्षेत्र लिखित में दिया जाता है भैया, जो कि मुझे नहीं मिला। जो अतिरिक्त सर्वे क्षेत्र मिला है उसी गांव के प्राथमिक विद्यालय टोलवा में केंद्र चलता है। निदेशालय से सूखा राशन वितरण के लिए जो डीआई बनके आई थी जनवरी फरवरी मार्च की, मेरे केंद्र का राशन दूसरे केंद्र पर दिया जा रहा है। जो हमारे कार्यालय बाबू श्री राम है, मेरा नाम की जगह रीता का नाम लिख करके मेरा राशन उसको दिए हैं, उसका राशन मुझको दिए हैं, उसके केंद्र कोड की वजह जगह मेरा केंद्र कोड अपने हाथों से लिख दिया है। भैया जो आपके व्हाट्सएप नंबर डीआई को जो है व्हाट्सएप किया हूं, सब कहते हैं समूह गलत करता है, ये सही नहीं है। जब तक समूह सुपरवाइजर के पास डीआई आती थी, जिसका जितना रहता था उसको उतना मिलता था। जब से जो है आईसीडीएस विभाग के बाबू और सुपरवाइजर के पास आया है, घपला शोषण के अलावा कुछ नहीं है। अब जब मैम सुपरवाइजर का यहां पर उनको जो है कुछ लिखा गया सुपरवाइजर का किया तो यानी फोन किया तो बात की तो जो है उसने कहा कि तुम्हारी नियुक्ति 500 आबादी पर हुई है, निदेशालय से सख्त आदेश आया है कि मिनी आंगनबाड़ी जो है मिनी अतिरिक्त सर्वे नहीं कर सकती है, यानी मिनी अतिरिक्त सर्वे नहीं कर सकती ऐसा तुम जो है मिनी हो हमेशा याद रख जो है करो भैया जी, ऐसा आदेश आदेश आदे, जो है निदेशालय से आया है। तो देखो समझ में नहीं आता कि आप आदेश को लेकर के क्या कहना चाहती हैं कि जो है मिनी है तो सर्वे अतिरिक्त नहीं कर सकती, जो भी हो। देखो ये मैटर अलग है। अगर आपको लगता है कि आपके सर्वे क्षेत्र का राशन आया है, लाभार्थियों का जितनी संख्या में है उतने पैकेट हैं, केंद्र कोड आपका है, सब कुछ आपका है, नाम आपका है, जबरदस्ती उसको अपने हाथ से ओवर राइटिंग करके विभाग ने अगर ऐसा लिपापोती किया है तो आप क्या करें, उसी पूरे सबूतों को ले जाकर के डीएम कार्यालय में एक शिकायत दे दीजिएगा और जांच की मांग करिएगा, तो वहां पर सारी चीजों का पर्दाफाश हो जाएगा क्या आपके साथ गलत हो रहा। बाकी जो मिनी कार्यकर्ता हैं आपको मेन में बनाने के लिए मैंने पहले भी बताया, लेटर भी दिखाया, निदेशालय से लेटर आया था मिनी को मेन में बनाने के लिए, जिसके लिए मैंने मानक भी सब बताए हैं, चैनल पर वीडियो भी अपलोड है, चाहो तो आप उसको ढूंढ लो और अच्छे से देख लो। ये तो एक पहला पॉइंट। दूसरा ये कि मिनी का सर्वे क्षेत्र बढ़ेगा तब उनको मेन में कर दिया जाएगा, इसीलिए यहां पर लेटर निकाला गया। अगर कोई कार्यकर्ता उनका सर्वे क्षेत्र बढ़ गया यानी आबादी बढ़ गई है, पहले 500 पर तैनात हुई थी, अब मान लो धीरे धीरे जनसंख्या वहां की बढ़ गई तो अब सर्वे क्षेत्र उनका बढ़ गया है, तो ऐसे में अब उनको फिर मेन किया जाएगा सर्वे मानक के अनुसार। जैसे मान लो 8 पर मेन होता है तो शायद 800 आबादी मानक के अनुसार हो, तो वो अपना अपने वहां के आप डीपीओ से संपर्क कर लेंगी। उसके अलावा तो ये चीजें हैं, तो वैसे आधार पर चीजें होती हैं, तो आपको इसका जो है ध्यान रखना है। बाकी राशन मामले में जो भी फेरबदल है, जो भी सबूत है, आपको जो लगता है उस बारे में आप वहां पर शिकायत दे दें तो आपका जांच वो आराम से कराएंगे। कृपया उन्होंने कहा दिखाना फिर ग्रामीण जो है सीडीपीओ जो डीपीओ के चार्ज पर जिले पर श्री राजेंद्र प्रसाद के पास कॉल की और आप बीती बताई तो पूछा किसने कहा अतिरिक्त सर्वे नहीं करना है, तो जो है यहां पर तो बताई मैम जो है काफिया ने कहा है, चलो देखते हैं भैया जी मेरा पोषण ट्रैकर ऐप पर सब काम समय से हो जाता है और सबके यहाँ महीने में एक बार विजसेंडी होता है और हमें दो बार करना पड़ता है। मेरी आवाज को अपने चैनल के माध्यम से सीएम योगी आदित्यनाथ जी तक पहुंचाएं और मैं विधवा हूं और मेरी सहायता करें, निवेदन है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से काफी बहनें परेशान हैं, यानी इनका कहने का तात्पर्य अब समझ में आ रहा है कि मिनी कार्यकर्ता है और इनको अलग से भी चार्ज दिया गया है, या शायद जिस वजह से ये अपना कहना चाहती अलग से सर्वे क्षेत्र इनको और दिया गया है, इस तरह से चीजें। तो अगर आपका सर्वे क्षेत्र खुद ही बढ़ चुका है, आबादी मेन के लायक हो गई है, तो आपको जो है खुद ही अपने विभागीय अधिकारी डीपीओ महोदय से संपर्क कर लीजिएगा, जो कि आपने कहा सीडीपीओ महोदय हैं और वो चार्ज पर भी डीपीओ हैं, यानी प्रभारी डीपीओ हैं, तो ऐसे में उनसे संपर्क कर लो, आपको वो कोई ना कोई रास्ता दिखा देंगे। और अब तो सलाह ये भी आपको कि अभी डीएम कार्यालय में शिकायत आप ना करें, बेटर रहेगा।
आप पहले अपने जिले पर जाकर के डीपीओ महोदय से मिल लें और उनको अपनी समस्या पूरी बता दें कि ऐसे ऐसे ये सब हो रहा है। जो भी जैसे मान लीजिएगा आपने ये डीआई वाली पर्चियां वगैरह सब भेजी हैं, ये पूरा लिस्ट भेजा है। देखो मुझे तो इसमें ज्यादा नहीं पता है कि मैं इसमें ज्यादा देख करके क्या बताऊं, ज्यादा जूम करने पर साफ भी नहीं दिखता है। उसके अलावा यहाँ पर यह आपने भेजा था राशन का पूरा पर्ची वाला, तो इसमें भी देखो जो भी चीजें हैं ये आपका, इसमें जो आपने कहा कि वो कोड वोड सेंटर का बदल दिया गया हाथों से, तो देखो मैं यही कहना चाहूंगा, इसमें देखो रीता वर्मा नाम लिखा हुआ है और आगे इसमें देखते हैं क्या लिखा हुआ है, इसमें जो दुर्गावती लिखा हुआ है, ठीक है। और रही बात यहाँ पर कोड की, तो कोड मुझे कहीं पर बदला वगैरह दिखाई नहीं देता है इसमें, तो इसीलिए देखो जो आपकी समस्याएं हैं आप अपने डीपीओ महोदय से पहले संपर्क कर लें और वो आपका खुद ही समस्या का समाधान कर देंगे। उसके बावजूद भी मान लो अगर आपकी समस्या का समाधान नहीं होता है, उसके बाद में आप डीएम कार्यालय जाकर के शिकायत करें, उसके पहले ना करें। पहले आप अपने विभाग को जानकारी दें। अगर सुपरवाइजर नहीं सुन रही है तो सीडीपीओ महोदय यानी जो प्रभारी डीपीओ है इस समय, उनसे संपर्क कर लें और उनको अपनी समस्या बता दें तो ज्यादा बेटर रहेगा, वो खुद ही कुछ ना कुछ हल निका, निकालेंगे। चीजें यही होती है कि पहले अपने विभाग से कहो नियमानुसार, जब वहां से समस्या समाधान ना हो तो आप अपना आगे चीजों को कर सकती हैं। तो इस तरह से आज का यह वीडियो भाइयों बहनों यहीं तक रखते हैं और अगले वीडियो में आप सब भाई बहनों को हम कल सुबह फिर मिलते हैं। धन्यवाद। तो आप सब बहनें जिनका समायोजन होना है वो खास तौर पर ध्यान रखें और अपना इसी टाइम पर थोड़ा भाग दौड़ कर लीजिएगा, हाथ पर हाथ रख करके मत बैठना कि हमारे जिले से लेटर आएगा, हमारे विभाग से अधिकारी लोग, सुपरवाइजर लोग खुद ही हमसे पूछेंगे, हमारा सब बैठे बैठे हो जाएगा। तो ऐसे इसके चक्कर में ना रहें, क्योंकि वे विभागीय काम है, ये बहुत मुश्किल से होते हैं। तो अपना जब लेटर में दिखा देता हूं उसके बाद थोड़ा बहुत आप भी अपना पता कर लिया करें जिले स्तर पर। और हो सकता है कि काफी जिलों में देखो पचहत्तर जिले हैं, जरूरी नहीं निदेशालय से पचहत्तरों जिलों को तुरंत का तुरंत लेटर मिल जाए, या मान लो जिलों के अधिकारी उस पर तुरंत गौर कर लें, देख लें और काम करना भी शुरू कर दें। तो इस तरह से काफी बार बहनें जाती भी है तो उनको यह कह दिया जाता है कि ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा, जबकि लेटर निकल चुके होते हैं। फिर महीना, डेढ़ महीना, दो महीना बाद उन्हीं कामों को लेकर के दोबारा से वही अधिकारी फिर कहते हैं कि हाँ ये काम हो रहा है। तो इस तरह से चीजें हो जाती हैं। तो आप उनको लेटर भी दिखा सकते हैं। इसीलिए तो आपको पता है ऑल इंडिया आपको पूरा लेटर अच्छे से दिखाता है। चाहूं तो मैं सामने आकर के, जैसे लोग ना टीवी में आकर के अपना लाइव आकर के न्यूज देते हैं, तो वो उतना मुझे लगता है कारगर नहीं है। मुझे अपना चेहरा हाईलाइट करने की जरूरत नहीं है कि नाम कमाना है तो हम फेमस हो जाएं, ऐसा कुछ नहीं। हमें आपको आपकी जानकारी, आपका कंटेंट बिल्कुल अच्छे से देना है। इसीलिए मैं क्या करता हूं, आपको आपके लेटर दिखाता हूं जो कि जरूरी है, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ताकि आप भी देखें कि जो यहां आ रहा है वो एकदम सत्य आ रहा है। मुंह से बोलने के लिए सामने आकर के बहुत कुछ बहुत लोग बोल जाते हैं, झूठ सच सब बोलते ही रहते हैं, तो क्या फायदा उन चीजों का। हम बात करते हैं तथ्यात्मक चीजों की जो कि आपके विभागीय लेटर होते हैं, जो कि जारी होते हैं। तो नियमानुसार जानकारियों को अपनी देखा करें। धन्यवाद दोस्तों आज के इस फिर वीडियो के लिए।